So hello friends, welcome to exam Guru ji. आज हम आपके लिए 28 पार्ट डिस्कस करने वाले हैं, तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो देखिए, सबसे पहले हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एग्जामिन द फॉलोइंग स्टेटमेंट. यहाँ पे चार स्टेटमेंट हमारे पास दी गई है, इन चार में से हमें ये देखना है कि कौन सी दो स्टेटमेंट सही है और दो गलत है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो देखिए, सबसे पहले हमारे फर्स्ट स्टेटमेंट क्या बोल रही है, factor of safety for steel के लिए। फैक्टर ऑफ सेफ्टी जो होता है स्टील के लिए should be based on its yield stress. बिल्कुल सही बात है, जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है स्टील के लिए वो यील्ड स्ट्रेस जो होता है उसके बेस पर 1.78 से लेकर 1.80 होता है। स्टील की बात हो रही है यहाँ पे, पार्शियली की नहीं हो रही है। पार्शियली के लिए तो आपको पता है कि 1.15 होता है स्टील के लिए, लेकिन ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी है तो ये यील्ड स्ट्रेस जो होता है उसके बेस पर होती है। तो ये स्टेटमेंट सही है। उसके बाद फैक्टर ऑफ सेफ्टी स्टील के लिए देखिए अल्टीमेट स्ट्रेस, तो ये बिल्कुल गलत है क्योंकि ये ऑलरेडी यील्ड स्ट्रेस पर बेस्ड होता है तो अल्टीमेट स्ट्रेस पर नहीं होगा। उसके बाद देखिए फैक्टर ऑफ सेफ्टी जो होता है कंक्रीट के लिए should be based on its yield stress, बिल्कुल गलत है क्योंकि यील्ड स्ट्रेस जो होता है वो स्टील में ही आपको देखने को मिलता है। उसके बाद फोर्थ स्टेटमेंट क्या बोल रही है, factor of safety for concrete should be based on its ultimate stress. Ultimate stress या फिर एफ सी के जो होता है उस पर बेस्ड होती है जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है कंक्रीट का, तो वो तीन होता है। ये चीज़ भी आप याद रखिए भाई, कंक्रीट के लिए कितना होता है, स्टील के लिए फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितना होता है। तो एक और चार स्टेटमेंट सही है, बाकी दोनों गलत है, बीच वाली गलत है। तो इस हिसाब से हमारा जो करेक्ट आंसर बनता है यहाँ पर ऑप्शन बी बनेगा। तो ये भी आप देख सकते हैं। क्वेश्चन लेंथी था तो हमने सिर्फ आपको स्टेटमेंट ही दिखाई कि कौन सी स्टेटमेंट सही है भाई। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एज पर हमारे आईएस कोड के according flexure strength for concrete characteristic cube strength compressive strength of 25 newton per mm square will be. Flexure strength पूछ रहा है कंक्रीट की भाई क्या होगी जिसकी कैरेक्टरिस्टिक क्यूब कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो है वो 25 न्यूटन है। तो आपको पता है कि फ्लेक्सर स्ट्रेंथ हो या फिर स्प्लिट जो स्ट्रेंथ होती है वो हो कंक्रीट की, तो उसको फाइंड आउट करने के लिए एक फॉर्मूला होता है F C R is equal to zero point seven under root F C K. F C K हमारे पास 25 न्यूटन एम एम स्क्वायर दिया गया है, 0.7 हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो 0.7 is equal to equal to sorry into F C K 25। अगर आप 25 का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो 5 आएगा, तो 0.7 इंटू पाँच three point five newton per M M square हमारा आंसर सी इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, for concrete of grade M twenty fifty, M twenty fifty का ग्रेड दिया गया है, value of flexure tensile strength will be, value of tensile, ये सेम वही फॉर्मूला आपको फाइंड आउट करना है। अगर जब भी आपको यहाँ पर दो क्वेश्चन और बन सकते हैं आपके, तो ये भी आपको याद रखना है कि भाई दो क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं। दो क्वेश्चन इस तरह से बनते हैं कि भाई एक आईएस कोड होता है 516, एक आईएस कोड होता है कौन सा 5816, सिर्फ यहाँ पे बीच में 8 आ गया है। तो ये दोनों आईएस कोड जो है किस किस से रिलेट करते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। जो 516 आईएस कोड है ये फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ जो होती है उससे रिलेट करता है, एंड जो अठावन सोलह जो होता है ये स्प्लिट टेंसाइल स्ट्रेंथ जो होती है कंक्रीट की उससे रिलेट करता है। तो ये दोनों कोड आप याद रखिए क्योंकि इसको लेकर भी एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है आपका। बाकी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको वही फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, zero point seven under root fifty, fifty का रूट निकालेंगे तो सेवन पॉइंट जीरो सेवन आता है, तो सेवन फोर्टी नाइन, ऑप्शन चार पॉइंट नाइन हमारे पास इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। तो ये चीज़ भी आप याद रखिए, नियर बाय फाइव न्यूटन के आसपास आ रहा है, तो ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पे चार पॉइंट नौ नहीं दिया गया है तो नियर बाय पाँच के इक्वल ही होगा वो। अगला क्वेश्चन देखिए, under constant load the creep strain in concrete is, under जो लोड लग रहा है भाई वो क्या है, कांस्टेंट है, तो क्रीप स्ट्रेन जो होता है कंक्रीट में वो क्या होगा। आपको पता है कि क्रीप जो होता है वो टाइम डिपेंडेंट होता है, इस टाइम पर ही डिपेंड करता है, कहने का मीनिंग यही है। अब अगला देखिए, पार्शियली फैक्टर ऑफ सेफ्टी जो होता है कंक्रीट एंड स्टील के लिए रिस्पेक्टिवली में भी, पहले कंक्रीट के लिए बताना है फिर स्टील के लिए बताना है। तो पार्शियली जो होता है 1.5 होता है, लेकिन फैक्टर ऑफ सेफ्टी तीन होता है। उसी तरह से आप स्टील की बात करेंगे तो पार्शियली जो होता है 1.15 होता है, लेकिन जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है वो 1.78 से लेकर 1.80 होता है। ये दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि भाई कौन सी पार्शियली फैक्टर है, कौन सी फैक्टर ऑफ सेफ्टी है। तो यहाँ पे सीक्वेंस में हमें बताना है, तो सबसे पहले कंक्रीट का है 1.5 एंड 1.15, ऑप्शन ए हमारे इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। तो ये चीज़ चीज़ का भी आप खास ध्यान रखिए। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, एज पर हमारे IS code standard the average permissible bond stress जो होता है plane bar in M twenty five grade of concrete के लिए, एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड दिया गया है हमारे पास, तो बॉन्ड स्ट्रेस की बात कर रहा है यहाँ पे कि भाई permissible average permissible bond stress जो होता है वो क्या होता है, एम ट्वेंटी फाइव का ग्रेड दिया गया है।
तो एम ट्वेंटी फाइव के लिए जो होता है वो पॉइंट नाइन होता है, ये एम ट्वेंटी के लिए होता है, ये भी आप याद रखिए, ये एम ट्वेंटी फाइव के लिए होता है। एक जो होता है ये एम थर्टी के लिए होता है, वन पॉइंट वन जो होता है एम थर्टी फाइव के लिए होता है। ये सारी क्या है, किसके लिए है, प्लेन बार जो होती है उसके लिए है। डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड के लिए आपको पता है कि भाई जो एवरेज परमिसिबल बॉन्ड स्ट्रेस होता है वो अलग अलग होता है। तो यहाँ पे जो एफ ई जो था स्टील उसके लिए पूछा गया था, एफ ई दो सौ पचास जो होता है, क्योंकि वो माइल्ड स्टील के केसेस में ही आता है, प्लेन बार जिसको बोलते हैं। अगर आपके पास एफ ई चार सौ पंद्रह होता या फिर एफ ई पाँच सौ होता, साढ़े पाँच सौ होता, छः सौ होता, तो उस ग्रेड के लिए जो परमिसिबल बॉन्ड स्ट्रेस होता है वो सिक्सटी परसेंट इंक्रीज हो जाता है। यानी कि यहाँ पे एम ट्वेंटी फाइव के लिए पूछा था, पॉइंट नाइन था, तो सिक्सटी परसेंट इंक्रीज होने के बाद मे बी वो आ जाना था आपका वन पॉइंट फाइव, वैसे होता तो वन पॉइंट फोर फोर है, तो अप्रोक्सीमेट सिक्सटी परसेंट इंक्रीज हो जाता है बॉन्ड स्ट्रेस अगर आप टोर बार जो होती है उसको यूज करते हैं, तो इसको आप ध्यान में रख सकते हैं। नेक्स्ट में देखिए, for which of the following deformation are R C C D beam primary design. For which of the following, इन इन चारों में से following deformation are R C C D beam primary design किसके लिए डिज़ाइन करते हैं, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। देखिए यहाँ पे यह लिखा हुआ है, सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था डीप बीम डिजाइन फॉर। यहाँ पे क्वेश्चन बहुत ही लेंथी बना के दिया गया है, डीप बीम। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा गया कि deep beam design for bending moment. Option C हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। ये चीज़ आप याद रखिए, डीप बीम। क्वेश्चन भले ही पूछने का तरीका अलग अलग होता है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि भाई क्वेश्चन का सिंपल फॉर्म भी हो सकती है। उसके बाद देखिए, drops are provided in flat slab to resist. भाई एक ड्रॉप नाम का एक आइटम है जो कि आप प्रोवाइड करते हैं फ्लैट स्लैब स्लैब में, ताकि वो रजिस्ट कर सके या फिर उसके जो भार होता है उसको वो रोक सके। तो वो शियर होता है। शियर को रजिस्ट करने के लिए ड्रॉप्स जो होते हैं वो प्रोवाइड किए जाते हैं फ्लैट स्लैब में। अगला क्वेश्चन देखिए, if the side of the slab simply supported slab on edge and spanning in two direction are equal, the maximum bending moment is multiply by. Maximum bending moment जो होता है वो मल्टीप्लाई किया जाता है किसने से, तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट जो होता है वो 0.5 से मल्टीप्लाई किया जाता है। डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a part of slab may be consider as flange of the T beam. भाई बोल रहा है कि एक ऐसा पार्ट है स्लैब का जिसको आप कंसिडर कर रहे हैं flange of T beam if dash, if dash क्या होगा यहाँ पे चार आंसर दिए गए हैं हमारे पास, इफ डैश क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन 4 हो जाएगा। All option are correct. Flange has adequate reinforcement transfer traverse to beam, it is build integrally with the beam, and ये सारे ही आंसर बिल्कुल सही है इस बीम के केसेस में। अगला देखिए, practically which slab is not possible to construct. Practically इन चारों में से कौन सा स्लैब जो होता है वो बनाना मुश्किल है, संभव नहीं है। तो कौन सा स्लैब है वो जो कि संभव नहीं है, हमें ये बताना है। तो देखिए यहाँ पे जो पॉसिबल नहीं है वो ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। Purely simply supported, purely simply supported, one way का बना सकते हैं, टू वे का बना सकते हैं, पार्शली सपोर्टेड बना सकते हैं, लेकिन प्योरली सिंपली सपोर्टेड का बीम जो स्लैब होता है वो आप नहीं बना सकते हैं। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, hoop tension in a RCC water tank will be resisted by. Hoop tension जो होती है वो रजिस्ट की जाती है आरसीसी टैंक में बाय किसके द्वारा, स्टील एलोन के द्वारा, कंक्रीट के द्वारा, या फिर दोनों के द्वारा आदि आदि, या फिर इन दोनों में से किसी के द्वारा भी नहीं। तो आरसीसी टैंक जो होता है वाटर टैंक, उसमें हुप स्ट्रेस जो होता है वो आधा कंक्रीट और आधा जो होता है स्टील के द्वारा रजिस्ट किया जाता है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, the base width of retaining wall of height at H is generally taken as, so B is equal to, B जो होता है वो कितना होता है, आपको यहाँ पे ये बताना है कि बी इज इक्वल टू कितना होता है। सो बी जो होता है वो बेस होता है, तो बेस की जो विड्थ होती है वो कितनी होती है उसको निकालने के वैसे दो फॉर्मूले होते हैं, आपको ये पता होने चाहिए। एक तो फॉर्मूला होता है भाई जीरो पॉइंट चार एच से लेकर जीरो पॉइंट छः एच होने चाहिए, यानी कि एच जो है यहाँ पे हाइट है। मान के चलो कि आपकी हाइट जो है वो चार मीटर है, तो जीरो पॉइंट चार से जीरो पॉइंट छः, हम जीरो पॉइंट छः ही मान के चलो, चार ही मान के चलते हैं, तो इंटू एच हाइट से मल्टीप्लाई कर देते हैं, चार चौके सोलह, एक पॉइंट छः मीटर, इतना आपका जो बेस है वो होना चाहिए। एक फार्मूला ये होता है, दूसरा फार्मूला ये होता है कि भाई जितना स्लोप दिया गया है उसको मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाता है। मैंने एक वीडियो बनाई थी उसके ऊपर, आई थिंक आप में से कई लोगों ने देखी होगी वीडियो। तो इस केस में हमारा जो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, 0.4 से लेकर 0.6 एच होता है। तो यहाँ पे 0.6 एच दिया गया है, तो हमारा आंसर यही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, What shall be the total strain in Fe 415 grade steel corresponding to the stress of 0.87 Fy? तो देखिए ये स्ट्रेन की वैल्यू आपको पता होनी ज़रूरी है क्योंकि इससे क्वेश्चन आपका बन सकता है। जो टोटल स्ट्रेन होता है अलग अलग ग्रेड के लिए अलग अलग होता है। जैसे कि यहाँ पे अगर आपके पास एफ ई 250 का ग्रेड दिया गया तो उसके लिए जो टोटल स्ट्रेन होता है वो पॉइंट दो जीरो तीन सौ आठ ये होता है टोटल स्ट्रेन। अगर आप 415 ग्रेड की बात करेंगे तो उसके लिए सभी में दो जीरो रहेगी, इसमें 38 होता है। एफ ई 500 ग्रेड की अगर आप बात करेंगे तो जीरो पॉइंट दो जीरो फोर्टी वन सेवन ये टोटल स्ट्रेन आपको देखने को मिलता है इन सभी ग्रेड के लिए। हमसे यही पूछा गया है तो हम इसको ही आंसर कर देंगे, ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, for vertical stiffener web of the plate girder the lesser clear dimension of the panel should not exceed. तो इस केस में हमारा आंसर 180 टी हो जाएगा, यानी कि 85 से 200 के बीच में होना चाहिए। ऑप्शन 180 इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, for partially safety factor for load combination of dead load plus live load plus wind load earthquake load for steel member is कितना होता है? 1.2 होता है, कॉम्बिनेशन जो होता है 1.2, आप इसको याद रखिए। अगला देखिए, bending compressive and tensile stresses respectively are calculated based on, किसके बेस पर कैलकुलेट किया जाता है? तो जब भी आप बेंडिंग कंप्रेसिव स्ट्रेस जो होता है उसकी बात करेंगे तो ग्रोस एरिया पर आप कैलकुलेट करते हैं एंड टेंसाइल जो होता है वो नेट के बेस पर कैलकुलेट किया जाता है, यानी कि gross and net. Option B हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। ये स्टील का क्वेश्चन है। अगला देखिए, slenderness ratio has which of the following dimension. Slenderness ratio जो होता है उसके पास कौन सी डिमेंशन होती है? वो उसके पास कोई भी डिमेंशन नहीं होती है, वो क्या होता है? वो एक डिमेंशन लेस होता है। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। डिमेंशनलेस क्वांटिटी, उसकी कोई भी क्वांटिटी नहीं होती है। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अगला देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, two structural steel plate of thickness, two structural plate दी गई है हमारे पास बारह एम एम एंड चौदह एम एम की, are to be weld together, उन दोनों को वेल्ड करना है आपको together. What will be the maximum size of fillet weld? Maximum size of fillet weld is क्या होगा? सो, अगर आप इस प्लेट को कंसीडर करते हैं कि भाई एक स्क्वायर प्लेट है, तो स्क्वायर प्लेट के लिए आपको पता है कि प्लेट की मोटाई जितनी होती है उसमें आप माइनस कर देते हैं 1.5 mm, तो मैक्सिमम साइज आ जाता है फिलेट वेल्ड का। तो 12 माइनस वन पॉइंट तो दस पॉइंट पाँच ये हमारे पास क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following will be preferred for column के लिए, which of the following, which one of the following, इन चारों में से किसका कॉलम के रूप में आप कंसिडर करते हैं? तो D Indian standard heavy beam जो होता है ये कॉलम के लिए कंसिडर किया जाता है। ये लाइट बीम होता है, ये मीडियम होता है, ये वेब बीम होता है। तो ये H for heavy, W for web, M for medium, L for light. तो ये चीज़ भी आप याद रखिए। जो वेब होता है ये चौड़ा होता है, ये भी आप याद रखिए। मीडियम लाइट तो सभी को पता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एज पर हमारे इसके according roller steel beam section are classified into, कितने पार्ट में क्लासिफाइड किया गया है? पांच पार्ट में क्लासिफाइड किया गया है, पांच पार्ट में। तो पांच पार्ट ऑप्शन जी डी हमारा आंसर हो जाएगा। जैसे कि इंडियन स्टैंडर्ड मीडियम बीम हो गया, इंडियन स्टैंडर्ड जूनियर बीम हो गया, इंडियन स्टैंडर्ड लाइट बीम हो गया, इंडियन स्टैंडर्ड वेब बीम हो गया, इंडियन स्टैंडर्ड हैवी बीम हो गया। तो ये पाँच, एक दो तीन चार पाँच, पाँच श्रेणी हो गई सीरीज। अगला देखिए, load on connection is not eccentric for, load on connection जो होता है, कनेक्शन पर जो लोड आता है वो बोल रहा है कि भाई इसेंट्रिक नहीं होता है। Lap joint, single cover, double, none of the above. तो वो क्या, डबल कवर जो होता है वो नहीं होता है। सी हमारा आंसर बन जाएगा। अगले देखिए, what is the advantage of pin connection. जो पिन कनेक्शन होता है उसका आपको लाभ बताना है कि भाई क्या होता है। तो पिन कनेक्शन जो होता है उसका ये होता है कि भाई उसका जो सेकेंडरी स्ट्रेसेस होता है वो यूजली ना के बराबर होता है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अकॉर्डिंग टू हमारे IS code 800 के according which of the following is not a limit state of durability consideration. तो वो ब्रिटल फेलियर जो होता है वो नहीं होता है, ब्रिटल फेलियर नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, which of the following represent the value of hourly variation factor. Hourly variation factor जो होता है वो क्या होता है? तो वो 1.5 होता है। 1.5 जो होता है ये आवरली वेरिएशन होता है, लेकिन डेली के लिए 1.5 होता है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है अगला, the what will be the infiltration rate if the intensity of rainfall is more than infiltration capacity जो होती है सॉइल की। तो इसके लिए हमारा जो आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, इक्वल टू इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी जो होती है उसके बराबर होती है। बी हमारा आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वन डिग्री ऑफ हार्डनेस जो होती है वो किसके बराबर होती है? वन डिग्री ऑफ हार्डनेस जो होती है वो किसके बराबर होती है?
वन डिग्री हार्डनेस जो होती है वो 14.25 मिलीग्राम लीटर के बराबर होती है। बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, dash is the apparatus. Dash भाई इन चारों में से एक अपरेटस है in which turbidity is measure as a function of intensity of light scattered as it passes through the water sample. Nephelometer, इसके द्वारा ही आपको पता है कि टर्बिडिटी मेजर की जा, जा सकती है, नेफलोमीटर जो होता है। बाकी बैरोमीटर तो आपको पता है प्रेशर वगैरह मेजर करता है, एटमॉस्फेरिक। टिंटोमीटर भी आ, कुछ ये कलर जो होता है उ, उसके लिए यूज किया जाता है, जो पानी का कलर वगैरह होता है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, hardness in water is remove by. Hardness hardness जो होती है वो रिमूव की जा सकती है किसके द्वारा? लाइम सोडा प्रोसेस के द्वारा, हीटिंग के द्वारा भी कर सकते हैं, लेकिन ये हीटिंग के द्वारा सॉरी बॉईल करके, उबाल कर, ये गर्म करना तो नहीं है, आयन प्रोसेस के साथ भी कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। हार्डनेस जो होती है इसके द्वारा रिमूव की जा सकती है। अगला क्वेश्चन देखिए, which laboratory test is done to determine approximately the dosage of coagulant. ये डोज होगा, डोजेज, हाँ डोज एक ही बात है, डोज या डोजेज एक ही बात है कि भाई डोज जो होता है कोगुलेंट का वो किस टेस्ट के द्वारा डिटरमाइन किया जाता है, लेकिन आपको लेबोरेटरी में करना है तो किसके द्वारा किया जाता है, जो जार टेस्ट होता है उसके द्वारा किया जाता है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what is the range of effective size of sand particle used in slow sand filter के लिए। स्लो सैंड फिल्टर के लिए जो इफेक्टिव साइज यूज किया जाता है सैंड के लिए वो क्या होता है? तो इफेक्टिव साइज की अगर आप बात करेंगे सैंड के लिए तो पॉइंट पच्चीस से पॉइंट पैंतीस मिलीमीटर होता है, यानी कि एम एम होता है। ऑप्शन सी हमारा आंसर बन जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट थर्टी क्वेश्चन। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।